जय बोलिए महावीर भगवान की जय। बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की जय। बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय। बोलिए इस युग के प्रथमाचार्य श्री चारित्र चक्रवर्ती शांति सागर जी महाराज की जय। बोलिए आचार्य भगवान श्री विद्यानंद जी मुनिराज की। सभी को जय जिनेन्द्र, जय दुजड़ंदो। हम लोग बहुत ही पुण्यशाली हैं जो तत्त्वार्थ सूत्र का स्वाध्याय इतने अच्छे से कर रहे हैं। इकतीस क्लास आपकी हो चुकी हैं। आज आपकी अगली कक्षा ग्यारहवीं क्लास है, ग्यारह तारीख है और कक्षा का क्रमांक है बत्तीस। कल हमने जन्म के बारे में देखा था कि तीन प्रकार से जन्म हो सकते हैं। सम्मूर्छन जन्म हो सकता है, गर्भ जन्म हो सकता है और उत्पाद जन्म हो सकता है। उसके आगे ये जन्म किस किस जीवों के हो सकते हैं। गर्भ जन्म के तीन प्रकार हमने उसके बाद देखे, जरायुज, अंडज और पोतज। फिर उत्पाद जन्म देवता और नारकियों का कैसे होता है, यहाँ तक हम पहुँच चुके थे। आगे की कक्षा प्रारंभ करने से पहले प्रतिदिन की भांति हम लोग मंगलाचरण करेंगे और अब तक जितने सूत्र हमने दूसरे अध्याय के किए हैं उनका रिवीजन करके याद करने का प्रयास करेंगे। सभी लोग हाथ जोड़ लीजिए और मिलके मंगलाचरण करेंगे। मोक्ष मार्गस्य नेतारं वेतारं कर्म भूभृतां ज्ञातारं विश्वतत्त्वानां वंदे तद्गुणलब्धये वंदे तद्गुणलब्धये वंदे तद्गुणलब्धये। जय बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय हो। अब आप लोग दूसरा अध्याय निकाल लीजिए और अब तक के जितने भी सूत्र हमने किए हैं उन सबको साथ साथ पढ़ के याद करेंगे। औपशमिक छाय कहु मिश्रस्य जीवस्य स्वतत्वमौदयिक पारिणामिकौ च। द्वे नवाष्टादशैकविंशति त्रिभेदा यथाक्रमम्। सम्यक् चारित्रे ज्ञान दर्शन दान लाभ भोगोपभोग वीर्याणि च। ज्ञानाज्ञान दर्शन लब्धैश्चतुस्त्री त्रिपंचभेदा सम्यक्त चारित्र संयमा संयमाश्च। गति कषाय लिंग मिथ्या दर्शना ज्ञाना संयता सिद्ध लेश्याश्चतुश्चतुस्त्रयै कै कै कैक षड्भेदा। जीव भव्या भव्यत्वानि च। उपयोगो लक्षणं सद्विधो अष्टचतुर्भेदः। संसारिणो मुक्ताश्च समनस्का मनस्का संसारिणस्त्र स्थावरा पृथ्व्यप तेजो वायु वनस्पतय स्थावरा। द्विइंद्रियादय स्त्रसा पंचेन्द्रियाणि द्विविधानि निवृत्त्युपकरणे द्रव्येन्द्रियं लब्ध्युपयोगौ भावेन्द्रियं स्पर्शन रसन घ्राण चक्षु श्रोत्राणि स्पर्श रस गंध वर्ण शब्दास्तदर्था श्रुतम इंद्रियस्य वनस्पत्यन्तानामेकम् क्रमी पिपीलिका भ्रमर मनुष्यादीना मेकैकवृद्धानि संगिनः समनस्का विग्रहगतौ कर्मयोगः अनुश्रेणी गतिः अविग्रहा जीवस्य विग्रहवती च संसारिणः प्राक् चतुर्भ्यः। एक समया विग्रहा एकं द्वौ त्रीन्वाना हारका सम्मूर्छन गर्भोपपादा जन्म। सचित्त शीत संवृता सेतराणां सेतरा मिश्राश्चैक सस्तध्योनयः जरायुज अंडाज ओतानाम गर्भः। इस प्रकार से एक सूत्र और है इसके बाद। देवनारकाणाम उपपादः। <clears throat> हमने चौंतीस सूत्र कल तक किए थे। रिवीजन कराकर इसलिए ज़रूरी होता है कि पाँच मिनट के अंदर हमें एक बार क्विक रिवीजन हो जाए कि हमने अब तक कितने सूत्र किए हैं तो जिससे कि हम नए सूत्र के साथ साथ पिछले सूत्र भी हमें थोड़े थोड़े से ध्यान में रहें। तो ये अभ्यास हमको निरंतर करते रहना है। जब भी हम कोई भी अध्याय शुरू करें, आगे के सूत्र पढ़ें तो पिछले के सूत्र क्विकली हम सूत्र सूत्र पढ़ लें तो सूत्र के साथ ही हमें कई बार उसकी मुख्य मुख्य बातें याद में रह जाती हैं।
कल जो सूत्र करे थे, उनको अच्छे से एक बार रिवाइज करते हैं। गर्भ जन्म के हमने तीन भेद देखे थे, उससे ऊपर हमने <coughs> परसों के सूत्र में जो तीन प्रकार के जन्म देखे थे, सम्मूर्छन, गर्भ और तीसरा उपपाद। तो उसमें चित्त हो सकता है, जो योनि है, अचित्त हो सकती है और सचित्ता चित्त हो सकती है। इस प्रकार से हमने तीन प्रकार से भेद किए थे। फिर ठंडे गर्म के हिसाब से शीत हो सकती है, उष्ण हो सकती है और शीतोष्ण हो सकती है। फिर ढके हुए के हिसाब से योनि संव्रत हो सकती है, विव्रत हो सकती है और संव्रत विव्रत हो सकती है। <coughs> योनियों के जो प्रकार थे तो वो हमने कल देखे थे उदाहरण के माध्यम से। क्या क्या प्रकार थे? मनुष्य की योनि का उदाहरण लिया था कि कैसी होती है माता का गर्भ, कुछ ढका होता है, कुछ उभरा होता है। ऐसे ही शीत वाले क्षेत्र में अगर कोई मनुष्य का जन्म हुआ है तो उसकी माता का गर्भ कैसा होगा? योनि ठंडी होगी। उष्ण वाले स्थान पर अगर मनुष्य है तो उष्ण होगी। तो दोनों मिला के क्या हो गया? शीतोष्ण। शीत भी हो सकती है और उष्ण भी हो सकती है, लेकिन एक समय पर तो एक ही होगी। वो सभी को संयुक्त रूप से कहने के लिए मनुष्य की दृष्टि से शीतोष्ण होती है। ऐसे ही तीसरा क्या देखा हमने? चित्त है या अचित्त है माता का गर्भ, मनुष्य की बात कर रहे हैं कि कैसे है, क्योंकि उसमें पहले से आत्मा माता की भी है और उसमें बहुत सारी मांसपेशियां, रक्त इत्यादि है, जल भी है शरीर के अंदर, हड्डियां हैं, बहुत सारी ग्रंथियां हैं, नसें हैं, वो सब क्या हैं? वो सब पुद्गल हैं, यानी कि अचित्त हैं। तो कुछ स्थान पर पहले से आत्मा है और कुछ पे नहीं है, और वहीं पर जो नया जीव जन्म लेने आ रहा है उस जीव की भी आत्मा आ गई, तो कैसी हो गई वो? चित्त अचित्त, यानी सचित्ता चित्त। उसके बाद हमने उदाहरण देखा था, देवताओं का उदाहरण लिया, उनकी जो उपवास सैया है वो अपने आप में कैसी है? वहां पहले से कोई जीव नहीं है, है ना, जिसके अंदर वो दूसरा जीव उत्पन्न हो रहा है। अब आप कहेंगे एक इंद्रिय जीव तो सब जगह हैं, उपवास सैया पर भी एक इंद्रिय जीव हैं, बिल्कुल हैं, छोटे छोटे सूक्ष्म जीव हैं, पृथ्वी का एक भी है, जल का एक भी हो सकते हैं, वनस्पति का एक, सारे प्रकार के एक इंद्रिय जीव तो हो सकते हैं, लेकिन उनके अंदर उत्पन्न नहीं हो रहा। <coughs> यहाँ पर क्या है मनुष्य के में कि माता के गर्भ में माता का जीव है, उसके अंदर दूसरा जीव उत्पन्न हो रहा है, तो इसलिए उसको सचित्ता चित्त बोला। और अगर आप एक इंद्रिय पर्याय की दृष्टि से देखेंगे तो ऐसे तो पूरे तीन लोक में ठसाठस एक इंद्रिय जीव हर स्थान पर भरे हुए हैं। जो 343 घन राजू का हमारा तीन लोक है, वहाँ कोई भी स्थान खाली नहीं है जहाँ एक इंद्रिय पर्याय के जीव नहीं है। इस कमरे में भी और आप भी जहाँ पर बैठ के अध्ययन कर रहे हैं वहाँ सब जगह ठसाठस जीव भरे हुए। तो दूसरा क्या देखा हमने, देवताओं की उपवास सैया कैसी है? अचित्त है, क्योंकि उपवास सैया अपने आप पे जीव नहीं है। दूसरा <clears throat> शीत है या उष्ण है, इसमें भी अलग अलग देवता की दृष्टि से देखेंगे तो जो शीत में होंगे उनका शीत होगा, जो उष्ण में उत्पन्न होंगे उनका उष्ण होगा। लेकिन संयुक्त रूप से सभी देवताओं को अगर देखा जाए तो शीतोष्ण ही कहा जाएगा। जैसे सूर्य का उदाहरण लिया, वहाँ पर जो उपवास सैया होगी तो वहाँ कैसे बोली जाएगी उसको योनि? उष्ण वाली। चंद्रमा की देखी जाएगी तो वहाँ कैसी बोली जाएगी? शीतल वाली। ऐसे ही स्वर्गों में अलग अलग जगह शीत और उष्ण का श्रेणी रहती है। तो क्या कहा? शीतोष्ण। संव्रत है या विव्रत है देवताओं की उपासैया, वो अन्य देवताओं को दिखाई नहीं देती कि चलो भाई देख के आए कि उपासैया कहाँ पर है और कौन नया देवता यहाँ पर आने वाला है, ऐसे बाकी देव नहीं देख सकते। तो क्या कहा? ये ढकी हुई है, यानी कि विव्रत है। <coughs> इसी प्रकार से क्या हुआ, हम नारकियों की लेंगे तो नारकियों के जो बिल हैं वो कैसे हैं, वहाँ से वापस बाहर नहीं जा सकते। बड़े बड़े बिल के अंदर जो है ज़मीन है उनकी, है ना, नदियाँ हैं, बहुत सारा इसका विस्तृत उदाहरण नरक का वर्णन आता है छह डाला में और अन्य ग्रंथों में, वहाँ से हम ले सकते हैं। तीस लाख बिल तो अकेले पहले नरक में ही होते हैं और कुल मिलाकर चौरासी लाख बिल शास्त्रों में अपने सात नरकों में नीचे आए हैं। तो उन बिलों को जहाँ से वो गिरते हैं नारकी, वो बेसिकली जहाँ से निकले तो उसे क्या बोला, उपवासैया जैसे स्वर्गों में थी, ऐसे यहाँ पर हो गया उनका जन्म का स्थान यानी कि योनि। तो अब वो योनि कैसी है, वो भी बाकियों को दिखाई नहीं देगी। दूसरा, अब वो कैसी है, शीत है या उष्ण है, अलग अलग नरकों की कैटेगरी होती है। ऊपर मतलब एक दो तीन चार इस प्रकार से जब नरक नीचे की तरफ जाते हैं तो जो ऊपर ऊपर के नरक हैं तो उनमें क्या है, उष्ण है, और नीचे नीचे के नरक अत्यंत शीत होते चले जाते हैं। तो इस प्रकार से उनकी भी कैसी हो गई, शीतोष्ण हो गई। चित्त है या अचित्त है, भाई वहाँ बिल में पहले से कोई जीव नहीं है जिसके अंदर वो पैदा हो। यहाँ से मरण हुआ, मान लो मनुष्य गति से जीव गया, नरक गति में पैदा हुआ, यहाँ से मरण हुआ और किसी के गर्भ में नहीं आएगा, है ना, नरक में वो सीधे कैसा नपुंसक उसमें उत्पन्न होगा, नपुंसक गति में, और किसी के गर्भ में ना आकर सीधे ही डायरेक्ट बिल में से गिर पड़ेगा। तो वो भी कैसा हो गया, अचित्त हो गया। पहले से कोई उस आत्मा के अंदर दूसरी आत्मा उत्पन्न नहीं हो रही है। तो ऐसे ही अन्य अन्य जो त्रियंच प्रजाति हैं उनमें आप लगा सकते हैं। फिर अन्य हमने नेक्स्ट देखा तैतीसवां कि गर्भ जन्म जो है उसके तीन भेद होते हैं, जरायुज, अंडज और पोत।
जरायुज का मतलब क्या देखा था कि जिसके गर्भ से निकलने के बाद में क्या होती है, झिल्ली इत्यादि लगी होती है, कोई जाली लगी होती है। तो मनुष्यों में भी ऐसी होती है और ऐसे ही गाय भैंस इत्यादि कुछ तिर्यंच पशु हैं जिनमें झिल्ली लगी होती है, गर्भ जन्म इनके होता है। इन तीनों के अंडज वाला हमने पहले भी कई बार बताया है कि कंफ्यूज नहीं होना। जो पशु पक्षी हैं अगर उनके अंडे निकलते हैं तो वो सब गर्भ जन्म वाले ही होते हैं, क्योंकि वहाँ स्त्री और पुरुष का संयोग होता है। अंडा है यहाँ पर, अंडे को सेका पक्षी ने कुछ समय तक, उसके बाद उसमें से जीव निकला, ठीक है। तो अब ये अंडा पहले कुछ समय तक पक्षी के अंदर था, उसके बाद पक्षी के शरीर से बाहर आ गया। तो ऐसे जीवों को क्या बोलेंगे? अंडज वाले बोलेंगे। फिर यहाँ हमने उदाहरण दिया था कि जो चार इंद्रिय वाले या तीन इंद्रिय वाले कुछ जीव हमें लगता है कि अंडा इत्यादि देते हैं, मक्खी है, मधुमक्खी हैं या बहुत सारे तितली वगैरह हैं, कॉकरोच इत्यादि हो सकते हैं, वो सभी सम्मूर्छन की श्रेणी में ही आते हैं। छिपकली जो है वो भी अंडा देती है, परंतु वो क्या है, पंचेंद्रिय है। तो पंचेंद्रिय में क्या हो गया, गर्भज जन्म हो गया, है ना। वहां पे छिपकली में एक नर छिपकली होगी और एक मादा छिपकली होगी। ऐसे ही सर्प इत्यादि हैं, ऐसे ही मेढक हैं, ऐसे ही मछलियां हैं, मगरमच्छ हैं, ये सब तो पंचेंद्रिय की श्रेणी में आते हैं। इन सब के क्या है, गर्भ जन्म होता है। उसके बाद अगला देखा था हमने पोत जन्म। इसमें भी अंडा नहीं आता पोत में, जरायुज में भी अंडा नहीं आता और पोत में भी अंडा नहीं आता। बस फर्क क्या है जरायुज और पोत में कि जरायुज में झिल्ली लगी होती है या थैली लगी होती है, पोत में कोई ऐसा आवरण नहीं होता। पैदा होता है जानवर और जानवर पैदा होते ही अगले ही क्षण अपने आप चलने लग जाता है। मनुष्य वगैरह में क्या होगा, कुछ टाइम तक तुरंत नहीं चल पाएगा, जो वर्तमान में <coughs> युग चल रहा है। भोग भूमि में अलग सिस्टम होता है, वहाँ पर बहुत जल्दी कुछ दिनों में ही चलने लग जाते हैं बच्चे, है ना। उसका भी वर्णन जब उत्सर्पणी अवसर्पणी काल भोग भूमि वगैरह कराएंगे उसमें है। हमारे यूट्यूब चैनल पे भोग भूमि का वर्णन नाम से एक वीडियो डली हुई है, वहाँ पर आप उन जीवों की कैसी परिणति होती है अलग अलग काल में वो आप देख सकते हैं। इसके बाद चौंतीसवां सूत्र देखा था, देव नारकाणाम उत्पादः। पहला क्या आ गया, गर्भ का आ गया।
स्टार्टिंग से वैसे चलेंगे तो कैसे जन्म है? सम्मूर्छन, गर्भ और उपपात। लेकिन तैतीसवें सूत्र में आचार्य महाराज ने पहले गर्भ जन्म के तीन भेद बता दिए। फिर चौंतीसवें सूत्र में क्या बताए कि नरक में और स्वर्गों में जो देवता होते हैं, यानी देवता और नारकी, उन दोनों का उपपाद जन्म होता है, यानी कि वो लोग उपपात शैया पे उत्पन्न होते हैं या बिलों में उत्पन्न होते हैं। उपपात शैया हमने बताया था कि रत्नमयी होती है है ना। 48 मिनट यानी अंतर्मुहूर्त में देवता युवा हो जाते हैं। नारकी के साथ क्या होता है, बिल बहुत ही गंदे होते हैं, कष्टदायी होते हैं, अंधेरे वाले होते हैं, है ना। उसमें गिरते ही फुटबॉल की तरह जीव बहुत ऊपर तक, योजनों ऊपर उछलता है, धीरे धीरे वो वहीं पर एडजस्ट हो जाता है और मान लेता है कि अभी तो यहाँ बहुत समय बिताना है, तो वहीं उसमें वो रह जाता है जब तक उसका काल पूरा नहीं होता, और उतने ही कष्टों को वो वहाँ पर सहन करता है। थेडाला में आया है कि जैसे एक साथ हजारों बिच्छुओं ने काट लिया हो, ऐसा उसको एहसास होता है नरक की भूमि का स्पर्श करते ही, और ऐसे कष्टों के साथ उसको सागरों की आयु बितानी पड़ती है। तब उसे लगता है कि मैंने मान लो मनुष्य गति से आया हूँ तो 10 20 50 साल मैंने इतना इतना मैंने आनंद लिया, जो मैंने हिंसा आदि पाप किए, कषाय करी, और उसका परिणाम स्वरूप कहाँ 50 साल और कहाँ 50 करोड़ साल अगर कहो तो सागरों की जो तुलना है हम आज के वर्तमान युग के वर्षों से कदापि कर ही नहीं सकते, है ना। करोड़ों अरबों भी कम हो जाएं, इतने वर्षों का एक सागर होता है। तो कितना आप सोच लीजिए कि यहाँ अगर आपने 4 दिन की चांदनी, है ना, अब ये हम बहुत मज़े लिए, आपने सोचा कि खूब हम मांस खाएं, खूब जीवों को कष्ट दें, खूब लोगों को साथ छल कपट करें, बेईमानी करें, चोरी करें, परिग्रह इत्यादि बहुत इकट्ठा करें, लालच बहुत करें और बहुत आनंद आएगा इन पापों में, ऐसा लगेगा। लेकिन बाद में जो चुकाना पड़ेगा इतने असंख्यात वर्षों के लिए, तो उसकी कोई तुलना नहीं की जा सकती। तो जो लोग तत्त्वार्थ सूत्र पढ़ के अगर ये चीज़ समझेंगे तो अपने आप से ही आपके शांत परिणाम होना चाहिए, आपकी लालसा, इच्छाएं, परिग्रह, ममत्व कम होना चाहिए, तब तो आपका तत्त्वार्थ सूत्र पढ़ने का फायदा है। वरना आपने क्या किया, जानकारी तो ले ली जैसा पहला अध्याय में आया था, और उसको अमल में किया नहीं, तो ज्ञान नहीं हो पाएगा। जानकारी के साथ आपको उसको अमल में भी लाना है, आपको बोध से शोध की ओर बढ़ना है, जो सम्यक दर्शन का पहला सूत्र था।
चलिए आगे बढ़ते हैं <clears throat> आज के अध्याय में। <clears throat> सूत्र नंबर पैंतीस। कौन कौन सी चीज बता दी आचार्य महाराज ने? गर्भज जन्म बता दिया, दूसरा उपपाद जन्म बता दिया, तीसरा कौन सा रह गया? सम्मूर्छन। तीन प्रकार के जन्म देना योनियों में। <clears throat> सम्मूर्छन जन्म आपको पहले बता चुके हैं। एक इंद्रिय से चार इंद्रिय तक के जीव नियम से स्वतः उत्पन्न होते हैं। जैसे ही उनको वातावरण में कोई भी योग्य परमाणु मिलते हैं, ऐसा कुछ उनका नियति बनती है कि मुझे यहाँ जाके उत्पन्न होना है, तो बिना किसी स्त्री और पुरुष के संयोग के <clears throat> वो अपने आप उत्पन्न हो जाते हैं, <clears throat> है ना। उदाहरण में हमने मच्छर का उदाहरण देखा था। वर्षा ऋतु में एकदम से असंख्यात मच्छर हो जाते हैं, कुछ जरा सा सा रखा खाने को बहुत सारी चींटी चैटी हो जाएंगे, कहीं पर गंदगी हो गई तो एकदम से कॉकरोच इत्यादि हो जाएंगे, है ना। तो ऐसे ही सूक्ष्म जीव भी होते हैं। ऐसे ही आपने कहीं पर अग्नि जलाई, गैस जलाई, तो भले ही आपको दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन वो सब अग्नि का एक जीव स्वतः उसमें उत्पन्न हो गए, है ना। ऐसे ही जल है तो जल के अंदर भी जल का एक जीव जो चल के आए वहाँ पर, वहाँ पर जिनका जल शरीर बन गया, वो सब स्वतः उत्पन्न हो रहे हैं, वहाँ किसी भी स्त्री पुरुष का संयोग नहीं होता। ऐसे ही लट इत्यादि जो हैं खाने के पदार्थों में घुन लग जाती हैं, वो सब भी क्या हैं? सम्मूर्छन है, स्वतः उत्पन्न हो जाती हैं। चलिए सूत्र लिखते हैं पैंतीसवां, शेषाणाम सममूर्छनम। शेषाणाम सममूर्छनम, यानी कि नारकियों और देवताओं के बारे में बात कर ली, उससे पहले बाकियों की बता दिया कि गर्भ जन्म में क्या क्या हो सकते हैं, जरायु, अंडज और पोत। इनके अलावा जो भी कोई बच गए वो सब कौन से हुए? शेष। शेषाणाम माने शेष बचे हुए, है ना। शेषाणाम माने शेष बचे हुए। अब पिछले सूत्रों से ही तो चलेगा सिस्टम, जैसे आचार्य महाराज ने तरीका अपनाया हुआ है कि रिपीट नहीं करते, शब्दों को बचाते हैं। अब शेष बचे हुए कौन से हो गए? दो सूत्र पिछले जो पढ़े थे, गर्भ और उपपाद जन्म के अलावा, जन्म के अतिरिक्त।
सम्मूर्छनम, यानी सम्मूर्छन जन्म होता है, यानी <coughs> स्वतः उत्पन्न हो जाते हैं, है ना। सम्मूर्छन जन्म होता है, अर्थात शेष बचे हुए जीवों के सम्मूर्छन जन्म होता है, ये आप लिख सकते हैं। अर्थात शेष बचे हुए जीवों के क्या होता है, <coughs> ये आपको रिपीट कर करके इसलिए लिखवाते हैं जिससे कि आपके नोट्स अच्छे से बन जाएं। जब आप कभी भी पुनः, जब भी आपका एक साल बाद, दो साल बाद, दस साल बाद भी आपका मन कर गया कि हमने नोट्स बनाए थे, चलो कॉपी उठा के देखते हैं, तो आपको अच्छे से याद आ जाएगा। और तत्त्वार्थ सूत्र का अध्ययन बाकी बची हुई आयु में आप निरंतर करते रहेंगे तो आप देखिएगा आपका जब भी अंत समय आएगा तो समाधि मरण बहुत अच्छे से होगा। आपकी आगे की जो गतियां हैं, जो इन मनुष्य गति से निकलकर आपकी अगली गति अवश्य ही बहुत अच्छी होगी, अगर आप तत्त्वार्थ सूत्र का बहुत अच्छे से अध्ययन करते हैं और आप उसको अपने <clears throat> जीवन में आचरण में उतारने का प्रयास करते हैं। शेष बचे हुए जीवों के सम्मूर्छन जन्म होता है। अब यहाँ पर नोट में एक इंपॉर्टेंट बात आती है, शास्त्रों में एक उदाहरण दिया हुआ है टीकाओं में <coughs> कि कुछ मनुष्य भी सम्मूर्छन जीव के बताए हैं, है ना, अपने लोगों के देखने में नहीं आते, क्योंकि हमने पहले क्या पढ़ा कि मनुष्यों के तो गर्भ जन्म होगा स्त्री पुरुषों के संयोग से ही होंगे, परंतु शास्त्रों में एक एक्सेप्शनल केस दिया हुआ है जहां पर कभी-कभी मनुष्यों का क्या हो जाता है, सम्मूर्छन जन्म हो जाता है। ऐसे मनुष्यों को लब्धि अपर्याप्तक मनुष्य कहते हैं। कहीं-कहीं पर इसका जो उदाहरण आया है तो शरीर के मैल इत्यादि में मनुष्यों का जन्म होता है, मतलब पंचेंद्रिय होते हैं मनु-, लेकिन इस साइज के नहीं होते, छोटे-छोटे सूक्ष्म मनुष्य पैदा हो जाते हैं। उनका जीवन बहुत लंबा नहीं होता, लेकिन क्या बोला है उनको, सम्मूर्छनज मनुष्य, लब्धि अप-, अपर्याप्तक। तो ये भी एक एक्सेप्शनल केस है है ना? नॉर्मल ये इसको हम देख नहीं सकते, परंतु शास्त्रों में इनका वर्णन है कि ऐसे भी जीव होते हैं, क्योंकि केवली के ज्ञान में आया है, वहीं से ये सारे की सारे, है ना, आगे के आचार्यों में ज्ञान आया और उनका अपना क्षयोपशम भी आचार्यों का बहुत अच्छा था, जिससे उन्होंने इन शास्त्रों की तत्त्वार्थ सूत्र जैसे बड़े-बड़े ग्रंथों की रचना की है, तो वहाँ इनका वर्णन है। क्या लब्धि अपर्याप्तक मनुष्य, उनका सम्मूर्छन जन्म होता है, बाकी उनके अलावा जो एक से चार इंद्रिय तक के <coughs> जीव थे उनका तो सम्मूर्छन जन्म होता ही है, है ना। अब वो सम्मूर्छन जन्म वाले जीव कैसे होते हैं, हमने स्टार्टिंग में लिखवा दिया था कि वातावरण से योग्य परमाणु लेकर के क्या होता है, स्वतः ही जन्म कुछ जीवों का हो जाता है, है ना। एक इंद्रिय से एक से चार इंद्रिय तक के जीव, इनका तो नियम से क्या होगा, सम्मूर्छन जन्म ही होगा। इनके अलावा कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय जीव, उनका भी क्या हो जाता है, <coughs> सम्मूर्छन जन्म हो जाता है। तथा कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय जीवों का, त्रियंच पंचेंद्रिय तथा मनुष्यों का, कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय तथा मनुष्यों का, जैसे कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय होते हैं, इनको भी हम देख नहीं पाते पंचेंद्रिय क्या हैं, हमें तो ऐसे ही लगेंगे कि सब गर्भजन्म वाले हैं, लेकिन क्या होगा, शास्त्रों में वर्णन है मनुष्यों में भी और कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय में भी क्या हो सकता है, सम्मूर्छन जन्म हो सकता है। कौन से जीव होते हैं जो लब्धि अपर्याप्तक करके एक वर्ड आता है, लब्धि का मतलब हमने दिखाया था ना, उपलब्धि, कोई चीज को प्राप्त करना, पर्याप्तक यानी कि पर्याप्त नहीं हो पाई, लब्धि अपर्याप्तक, जो छह पर्याप्तियां थीं शरीर को बनने की, वो प्राप्त पूरी नहीं हो पाई, तो इसलिए क्या हो जाता है, कुछ त्रियंच पंचेंद्रिय तथा मनुष्यों का जो लब्धि अपर्याप्तक।
होते हैं, उनका भी क्या होता है? एक से चार इंद्रिय तक के जीवों तथा कुछ पंचेंद्रिय मनुष्य का लब्धि पर्याप्तक होते हैं, उनका सम्मूर्छन जन्म होता है। सम्मूर्छन, अब सम्मूर्छन का मतलब तो स्टार्टिंग में आपको लिखवा ही दिया था, यानी कि वातावरण से योग्य परमाणु लेकर जो जीव स्वतः उत्पन्न हो जाते हैं। अब किसी को किसी गंदगी में उत्पन्न होना है तो योग्य परमाणु लेकर वहाँ पर उस प्रकार के उत्पन्न हो गए। किसी को बहुत खुशबूदार अच्छी जगह पर उत्पन्न होना है तो वातावरण से उसके योग्य परमाणु लेकर वहाँ उत्पन्न हो गए। किसी को नीम पे उत्पन्न होना है तो किसी को मीठे पे उत्पन्न होना है, किसी को कड़वे पे, किसी को मीठे पे। तो अलग-अलग प्रकार के जीव और की नियति अलग-अलग प्रकार की रहती है। तो इस प्रकार से ये जीव सारे उत्पन्न हो जाते हैं। मनुष्य योनि वाला जो उदाहरण है उसको जिससे आपको बाद में याद रहे उसको अपन नोट में लिख लेते हैं। एक से चार के तो सारे की सारे नियम से कैसे होंगे? सम्मूर्छन ही होंगे। <coughs> पंचेंद्रिय वाले हम लोगों को है ना इतने दिखाई नहीं देते हमारे, लेकिन शास्त्र ज्ञान में इनका वर्णन आया है कि ये भी कुछ हो सकते हैं, ऐसे ही मनुष्य में भी हो सकते हैं और तिर्यंच में भी हो सकते हैं, जो लब्धि अपर्याप्तक होते हैं, है ना। वातावरण से देखिए भाई, वातावरण से योग्य परमाणु लेकर कुछ मनुष्य भी क्या होते हैं, कुछ मनुष्य योनि के जीव भी सम्मूर्छन जीव होते हैं। वो अत्यंत सूक्ष्म आकार के होते हैं, है ना? मतलब हम लोगों को दिखाई नहीं देते, लेकिन कई बार उत्पन्न हो जाते हैं। अब उनकी पर्याप्तियाँ पूरी नहीं हो पाती, जिससे उनका शरीर पूरी तरह से डेवलप नहीं हो पाता और उनका मरण काल भी जल्दी आ जाता है। है ना? योनि के वातावरण, कुछ मनुष्य योनि के जीव भी सम्मूर्छन उत्पन्न हो जाते हैं। उनकी पर्याप्तियाँ बोलते हैं कि शरीर योग्य जो छह पर्याप्तियाँ हैं, <clears throat> वो सारी की सारी जिस जीव में होती हैं, है ना? <clears throat> तो उनमें से पर्याप्तियाँ सारी पूर्ण नहीं हो पाई। उनकी पर्याप्ति, पर्याप्तियाँ पूर्ण न होने के कारण वे लब्धि अपर्याप्तक होते हैं। और वे अत्यंत सूक्ष्म आकार के होते हैं। है ना? हमारे चक्षु इंद्रिय से देखने में नहीं आते, परंतु आगम में उनका वर्णन है। हमारे देखने में नहीं आते, परंतु आगम में उनका वर्णन है। देखने में ये आते तो हम विश्वास कैसे करें? भाई विश्वास तो करना पड़ेगा, क्योंकि जो चीज़ें आपके देखने में आती हैं और वो चीज़ें आपने आगम से पढ़ ली और आपको हंड्रेड परसेंट कॉन्फिडेंस हो गया कि हाँ ये चीज़ सही है, तो जो चीज़ आप अगर चेक नहीं भी कर पा रहे तो आपको उस पर विश्वास करना चाहिए। जैसे कि आप व्यापार इत्यादि करते हैं तो कोई सैंपल का अगर प्रोडक्ट आपको भेज दिया जाता है और अगर वो गुणवत्ता में खरा उतरता है तो बाकी का माल आपने नहीं भी देखा, जांच नहीं किया या आपकी शक्ति नहीं है उसको जांच करने की, तो क्या करते हैं आप? आप जिसने वो सैंपल भेजा था उस पर पूर्ण विश्वास कर लेते हैं और बाकी के माल का ऑर्डर दे देते हैं। तो इसी प्रकार से ये सैंपल सैंपल की चीज़ें तत्त्वार्थ सूत्र से और आगम से आप जहाँ जांच कर सकते हैं कि ये चीज़ बाकी के जो मिथ्या दर्शन है, गलत दर्शन है, जो आजकल के वैज्ञानिकों ने और बाहर के लोगों ने, अन्य मतियों ने बताए हैं, तो वहाँ आपने जांच कर ली क्या सही है क्या गलत। और अगर आपकी जांच सही निकल आई कि हाँ ये वाला जो आगम है, जिनवाणी में जो पूर्वाचार्यों ने व्याख्या की है वो चीज़ें सही हैं, आत्मा और शरीर इत्यादि के बारे में या जीव विज्ञान या भेद विज्ञान के बारे में या जिस भी चर्चा के बारे में, तो अगर आपने उस जांच को सही पा लिया तो उसके बाद जिसकी आप जांच नहीं कर पा रहे तो हमारा ये मानना है कि आपको उसको भी बिल्कुल सही मानना चाहिए। <clears throat> क्योंकि बहुत बार प्रश्न आता है कि अभी आगे आने वाले सूत्रों में तीन लोक का वर्णन आएगा, तो किसने देखा पृथ्वी इतनी बड़ी है, सूर्य चंद्रमा ऐसा है, स्वर्ग ऐसे हैं, नरक ऐसे हैं, दिखाई में तो नहीं देते, क्योंकि जो चीज़ें भाई दिखाई दे रही थी तो उसको आपने देख के कंपैरिजन कर लिया, तो बाकी चीज़ें जो आपको नहीं दिखाई दे रही तो उसको भी आपको मान लेना चाहिए कि वो भी सत्य ही होंगी, उनमें कोई भी बाधा नहीं है। हमें आगम का अवर्णवाद नहीं करना है, उस पे हंड्रेड परसेंट विश्वास करना है, तभी सम्यक दर्शन होगा। शास्त्रों की वाणी पे, जिन वाणी पे संपूर्ण श्रद्धान करोगे तभी ज्ञान आएगा। देवशास्त्र गुरु पे <clears throat> थोड़ा भी डाउट किया कि सही हो सकता है या नहीं हो सकता है तो आपका श्रद्धान क्या हो जाएगा, डगमगा जाएगा, तो वहीं पर गड़बड़ हो जाएगी। <clears throat> हमने स्टार्टिंग में पहले अध्याय में पढ़ा था ना कि बिल्कुल प्रगाढ़ होना चाहिए श्रद्धान। ठीक है, यहां तक हो गया आपका। उसके बाद आज अगला सूत्र लेंगे, बहुत ही बढ़िया सूत्र है शरीर के बारे में। पैंतीस सूत्र आपके हो गए हैं। लब्धि अपर्याप्तक मनुष्यों की चर्चा भी आपने कर ली कि मनुष्य भी सम्मूर्छन हो जाते हैं और हम सभी भी पिछली योनियों में चौरासी लाख योनियों में हम घूम के आए हैं, तो हम भी ऐसे वाले मनुष्य न जाने कितनी बार बन चुके होंगे। एक इंद्रिय पर्याय में हमने अनंत बार भ्रमण किया है। हम सभी का जीव भी इन चतुर्गतियों में अनादिकाल से न जाने कितनी कितनी बार भटकता आ रहा है। शायद पहली बार ऐसा हम लोगों का सौभाग्य जगा है जो हम ये तत्त्वार्थ सूत्र जैसे ग्रंथों का स्वाध्याय कर रहे हैं।
अदरवाइज तो इतने अनादिकाल से मिथ्या दर्शन में ही, पहले गुण स्थान में ही पड़े हुए थे। और अभी भी अगर हमने सुध नहीं ली, अपने कर्मों की निर्जरा नहीं करी, तो फिर से मिथ्या दर्शन में ही पड़े रहेंगे। तो हमको क्या करना है, यहाँ पे सीखने के साथ साथ हमें <coughs> उस पे अमल भी करना है। चलिए, शरीरों का वर्णन आ रहा है, बहुत ही इंटरेस्टिंग सूत्र है, बहुत ही बढ़िया सूत्र है। जो लोग ये पहली बार सुनेंगे तो बहुत आनंद आएगा। वैसे हमने पिछले सूत्रों की चर्चा में इन शब्दों का प्रयोग कई बार किया है और आपको बताया था कि शरीर इत्यादि का वर्णन आगे के सूत्र में आने वाला है। इसमें औदारिक वैक्रिया, वैक्रिय का हारक, औदारिक। सॉरी, वैक्रियिक, वैक्रिय का हारक, वैक्रिय का हारक तेजस कार्मणानि शरीराणि, वैक्रिय का हारक तेजस कार्म रानी औदारिक वैक्रिय का हारक तेजस कार्मणानि शरीराणि। ये नाम कई बार पहले भी लिए जा चुके हैं। शरीराणि यानी शरीर के प्रकार इस सूत्र में बताए हैं। एक बार दोबारा पढ़ेंगे। औदारिक वैक्रिय का हारक तेजस कार्मणानि शरीराणि, यानी शरीर कितने प्रकार का हो सकता है? औदारिक शरीर, वैक्रियक शरीर। यहाँ का लिखा है, क्या लिखा है? वैक्रिय का हारक। तो आ यहां से निकालकर इधर चला जाएगा तो क्या बन गया? आहारक। क्या बना? आहारक। उसके बाद क्या? तेजस, फिर कार्मण, उसके बाद क्या लगा दिया? आनी, यानी कि बहुवचन हो गया, कार्मण शरीर होता है। कौन कौन से कितने हो गए?
औदारिक, वैक्रियिक, फिर ये कौन सा बन गया? आहारक। उसके बाद तेजस और कार्मण। हमने आहारक काल और अनाहारक काल विग्रह गति में देखा था, याद है? जब आपको उदाहरण दिया था कि विग्रह गति का आहारक होना, अनाहारक होना एक अलग बात है, और उसी प्रकार का आहारक शरीर में सेम वर्ड है बट दोनों का मतलब अलग है। वहां पर जो वो विग्रह गति का जीव है, क्या वर्णन आया था कि आहार नहीं लेता, जो शरीर के योग्य पुद्गल परमाणु हैं उनको वातावरण से ग्रहण नहीं करता। तो कितने समय के लिए? दो तीन समय के लिए, एक दो तीन समय के लिए मैक्सिमम, जब तक वो विग्रह गति में घूम रहा है। तो वहाँ आहार यानी कि शरीर योग्य पुद्गल परमाणु को ग्रहण ना करने की दृष्टि से वर्णन आया था। वहां पर शरीर वर्ड नहीं था, वहां क्या था? काल, अनाहारक काल और आहारक काल। यहां क्या है? आहारक शरीर, है ना। तो दोनों में थोड़ा सा फर्क है, तो इस चीज को आपको आगे याद रखना है। चलिए संधि विच्छेद करके लिखते हैं। औदारिक, दूसरा क्या निकला? वैक्रियिक, तीसरा क्या आया? आहारक, है ना। ये सब शरीर हैं, वो काल था, आहारक और अनाहारक काल। कौन से सूत्र में? आप रेफरेंस के लिए निकाल सकते हैं। परसों की क्लास में हमने देखा था, तीसवां सूत्र था, है ना। उसमें क्या आया था? एकम दो तीन वाना हार कहा, एक दो तीन वा माने अथवा फिर अनाहारक, यानी एक दो तीन समय तक तीसवें सूत्र में अनाहारक काल की बात आई थी। <clears throat> फिर हमने आहारक काल और अनाहारक काल देखा था। यहाँ आहारक क्या है? आहारक शरीर, तो ध्यान रखना है आपको, है ना। उसके बाद औदारिक, वैक्रियक, आहारक, तेजस और अंत में कार्मण। शरीराणी माने शरीर <clears throat> होते हैं, है ना। शरीराणी माने ये पांच शरीर होते हैं। शरीर होते हैं। कौन कौन से पाँच शरीर होते हैं? औदारिक शरीर, वैक्रियक शरीर, आहारक शरीर, तेजस शरीर और कार्मण शरीर। इस प्रकार से शरीर के पाँच प्रकार होते हैं, लेकिन सभी में नहीं हो सकते। जैसे हमने ज्ञान में देखा था, मति, श्रुत, अवधि, मने, परे और केवल। एक साथ पाँचों ज्ञान एक जीव में नहीं हो सकते। पाँच में से किसी के कुछ होंगे, किसी के केवल हो गया तो बाकी के की जरूरत नहीं है, किसी के अवधि होगा, किसी के मने परे हो गया, मति सुत तो सब में होंगे और चार ज्ञान तक हो सकते हैं। तो ऐसे ही आप यहाँ पे लगाइए कि एक साथ है ना पाँचों शरीर एक जीव के नहीं होंगे। शरीर के प्रकार बताए हैं कि इस प्रकार के शरीर हो सकते हैं। <coughs> पहले इनको समझ लेते हैं, फिर आप खुद लगा सकते हैं कि एक साथ सारे शरीर किसी के हो सकते हैं क्या। <coughs> औदारिक शरीर का क्या मतलब होता है? जो मनुष्यों इत्यादि के जो दिखने वाला हमारा शरीर है उसको क्या बोलते हैं? औदारिक शरीर। जो ठोस होता है, स्थूल होता है, है ना, जिसमें मान लीजिए सुई चुबाई तो जरा सी सी सुई का भी एहसास होगा, जिसको कष्ट हो सकता है, जिसमें सुख दुख होगा, यानी कि चोट भी लगेगी, हड्डी भी टूट सकती है, पट्टी भी करोगे, ऑपरेशन भी कर सकते हो। तो कौन सा शरीर कहलाता है? स्थूल शरीर, यानी कि औदारिक शरीर। त्रियंचों के कौन सा है? उनके भी ऐसा ही है, एक्सीडेंट हो जाता है तो क्या होता है, त्रियंच को मरण प्राप्त हो जाएगा या चोट लग जाएगी, घायल हो जाएगा। तो ऐसे ही मनुष्यों का भी है। तो इन सब का क्या कहलाएगा? औदारिक शरीर, जो हमें दिखाई दे, जो स्थूल हो और ठोस हो। ऐसी चींटी वगैरह का भी सभी का है ना, जो भी आपके समूर्छन जीव हैं उन सब का भी औदारिक शरीर ही होता है। <coughs> इंद्रियों के हिसाब से उनका शरीर रहता है। स्पर्शन इंद्रियाँ सबके होंगी और स्पर्शन इंद्रिय के अंदर सारी की सारी इंद्रियाँ औदारिक शरीर की वजह से जो भी आपका शरीर की रचना होगी। उसके बाद अगला शरीर है वैक्रियिक शरीर। वैक्रियिक शरीर किसका होता है? <clears throat> देवताओं का और नारकियों का। उसमें क्या होगा कि देवताओं का शरीर अगर आप सुई चुबाएँगे तो उन्हें कोई फर्क नहीं पड़ेगा, उनमें हड्डियाँ, मांसपेशियाँ इत्यादि नहीं होती। ऐसे ही नारकियों का शरीर होता है, वो भी वैक्रियिक होता है, लेकिन नारकियों और स्वर्गों में जो देवता हैं शरीर दोनों के वैक्रियिक हैं, परंतु कष्ट इनमें हो सकता है। <clears throat> एक नारकी दूसरे नारकी को मारेगा तो उनको कष्ट होगा, वो वैक्रियिक शरीर खत्म नहीं होगा, मरेगा नहीं जीव। छह डाला में वर्णन है और अन्य ग्रंथों में भी आता है कि वैक्रियिक शरीर के अगर कोई टुकड़े टुकड़े कर दे तो पुनः पारे की भांति वापस से वो जुड़ जाता है। पारा देखा है ना आपने, थर्मामीटर में भी होता है और अन्य जगह भी आपने देखा होगा, मंदिर इत्यादि में भी वेदी के नीचे डालते हैं, बहुत ही शुद्ध उसको बोला जाता है वास्तु की दृष्टि से। तो ऐसी शुद्ध धातु होती है कि उसके कितने भी टुकड़े कर दिए जाएं, है ना, जल की तरह से उसकी बूंद बूंद बिखर जाए और उनको नज़दीक लाया जाए तो वो सारे की सारे वापस से जुड़ जाते हैं। तो ऐसे ही ये वैक्रियिक शरीर होता है। नारकियों में जब आपस में लड़ाई होती है तो एक दूसरे के शरीर के वो टुकड़े टुकड़े कर देते हैं, लेकिन फिर वापस में जुड़ जाता है। उनके शरीर को, है ना, दहकते हुए कढ़ाई में डाल दिया जाता है तेल के, तो फिर भी वो क्या होता है, जलते नहीं है, जलते तो हैं, कष्ट तो होता है, लेकिन मरते नहीं हैं। तो वैक्रियिक शरीर में अकाल मरण नहीं होता, है ना। उसके भले ही टुकड़े कर दिए जाएं, उसको कुछ भी किया जाए, औदारिक शरीर में चोट लग सकती है, अकाल मरण हो सकता है। यानी कि जितनी आयु वो जीव लिखा के आया था, उसके जो परिणाम हैं, जो उसके घटक हैं, वो जल्दी झड़ जाते हैं और अकाल मरण हो जाता है। आयु पूरी करके तो मरता है, लेकिन जल्दी जल्दी वो समाप्त हो जाती है। जो बची हुई आयु है उसका वर्णन भी आगे के अध्यायों में आएगा। वैक्रियिक शरीर का एक तो योग या देवताओं नारकियों के होता है, उसके अलावा कुछ एक्सेप्शनल केस होते हैं। कौन से? विक्रिया जिसको बोलते हैं। <clears throat> आपने रक्षाबंधन की कहानी सुनी होगी विष्णु कुमार मुनिराज की, कि उन्हें विक्रिया रिद्धि हो गई थी, जिसकी वजह से उन्होंने अन्य 700 मुनियों की रक्षा करी। कैसे करी? अपने शरीर को बहुत बड़ा कर लिया। ध्यान आ रही है ना आपको कहानी कि एक पैर उन्होंने सुमेरु पे रखा, एक पूरे ढाई द्वीप पे रखा और एक बलि राजा के ऊपर सर पे कहा कि अब कहाँ रखूं। ध्यान आ रहा है ना? तो कैसे किया वो? विक्रिया रिद्धि से, यानी कि विक्रिया रिद्धि के माध्यम से शरीर को छोटा बड़ा किया जा सकता है। देवता भी कर सकते हैं अपना शरीर को कैसा भी बना सकते हैं। देवता चाहें तो आपकी शक्ल लेके यहाँ पर आ सकते हैं, है ना, और छोटा सा सूक्ष्म रूप बनाकर वो कहीं पर भी घुस सकते हैं। यहाँ से देवता घुसना चाहें तो इस छेद में से निकल जाएंगे, और बहुत बड़ा शरीर बनाना चाहें तो बहुत बड़ा भी बना सकते हैं। तो विक्रिया एक प्रकार की रिद्धि होती है।
देवताओं और नारकियों को जन्म से मिलती है। उसके अलावा कुछ मनुष्यों को तप इत्यादि के माध्यम से भी वो रिद्धि हो जाती है और वो भी विक्रिया से एक लिमिट तक अपना शरीर छोटा बड़ा इत्यादि कर सकते हैं। मनुष्यों में एक उदाहरण आता है विद्याधर मनुष्यों का, जो विजयार्थ पर्वत की श्रेणियों में रहते हैं। अभी जब हम तीन लोक का वर्णन करेंगे तो हम देखेंगे कि भरत क्षेत्र के ऊपर विजयार्थ पर्वत होता है, जो आर्यखंड है जहाँ हम रहते हैं, वहाँ बीच में क्या है, विजयार्थ पर्वत है, वहाँ पर विद्याधर इत्यादि मनुष्य रहते हैं और वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर विद्याओं के माध्यम से उड़ के जा सकते हैं, रूप बना सकते हैं। आपने प्रथमानुयोग में पद्म पुराण इत्यादि में शायद वर्णन भी पढ़ा हो। रावण कौन था? विद्याधरों का राजा था। हनुमान कौन थे? विद्याधर थे। तो वो हनुमान जी क्या थे? पवन पुत्र उनको इसलिए बोला जाता है कि पवन तो उनके पिताजी का नाम तो था ही, लेकिन वो सभी क्या थे? विद्याधर थे। उनको विद्याएं थीं, जिसकी वजह से वो एक स्थान से दूसरे स्थान पर उड़कर चले जाते थे। भारत देश से उड़कर कहाँ पहुँच गए? श्रीलंका चले गए। तो वो सब विद्याओं के माध्यम से करते थे। तो वो भी एक प्रकार की विक्रिया ही होती है। उनको कुछ समय के लिए विक्रियाओं से ऐसी रिद्धि प्राप्त हो जाती है कि कुछ जीव विक्रिया से छोटा बड़ा शरीर एक्सेप्शनली बना लेते हैं। मूल रूप से वैक्रियक शरीर किसका होगा? देवताओं के और नारकियों के ही होगा। ठीक है, दो प्रकार के शरीर आपके समझ में आ गए। उसके बाद तीसरा शरीर है आहारक शरीर। पुनः रिपीट कर रहे हैं, ये आहारक और अनाहारक काल नहीं है, ये क्या है? आहारक शरीर है। ये भी एक तरह से रिद्धि ही होती है, हर एक किसी के नहीं होती। मुनि महाराज के लिए इसका उदाहरण शास्त्रों में आया है कि पांचवें गुण स्थान के बाद जब छठे गुण स्थान में ध्यान अवस्था में मुनि महाराज होते हैं और उनको ध्यान में कोई शंका हुई, जिनवाणी से रिलेटेड, आत्मा तत्वों से रिलेटेड कुछ भी उनको गूढ़ शंका हुई अपनी ध्यान अवस्था में, तो अचानक से क्या होगा, अब उनकी शंका का समाधान करने के लिए कोई दूसरा जीव तो वहाँ आएगा नहीं, तो स्वतः ज्ञान में वो चीज़ आई नहीं। अभी इस स्टेज पे आगे नहीं पहुँचे हैं कि ज्ञान का क्षयोपशन, मोहनीय कर्म का क्षय हो गया हो और केवल ज्ञान हो गया हो, ऐसी अवस्था नहीं आई। मात्र कौन से गुण स्थान में पहुँचे हैं? छठे गुण स्थान में पहुँचे हैं। तब क्या होता है कई बार कि उनके शरीर से एक छोटा सा पुतला निकलता है, <clears throat> दिखाई नहीं देता अपन को, <clears throat> बट क्या होता है, कहाँ से निकलता है ये पुतला? उनके मस्तक से निकलता है। कितना बड़ा आया है वर्णन? <clears throat> एक हाथ के बराबर का ये एक पुतला है। जो मुनि महाराज हैं, अब पहले तो ये बताइए उनका शरीर कौन सा है, क्योंकि मनुष्य योनि के हैं तो औदारिक शरीर है, परंतु औदारिक शरीर तो वहीं बैठा है जहाँ पर वो ध्यान अवस्था में है, वहीं उनके मस्तक से जब उनको कोई शंका हुई, एक हाथ का छोटा सा एक मनुष्य रूप का पुतला बना, एक गुड़िया जैसा मान लीजिए कि जैसे हम गुड्डा गुड़िया बना लेते हैं, ऐसा एक पुतला रूप में सफ़ेद रंग का एक पुतला अपने आप निकलता है। और वो क्या करता है कि जो भी नज़दीक में कोई केवली भगवान है, यानी कि जो अरिहंत भगवान है, भाई सिद्ध भगवान तो ऊपर है तो सिद्ध शिला पे तो जा नहीं सकता वो, तो केवली भगवान जो भी नज़दीक में है, किसी भी क्षेत्र में होंगे, वहाँ तक वो पुतला चला जाता है बिना किसी बाधा के, चाहे पहाड़ हो, नदियाँ हो, कुछ भी हो, उनको क्रॉस करता हुआ बहुत तेजी से वो केवली भगवान के पास चला जाता है। अगर केवली नहीं है नज़दीक में तो जो श्रुत केवली हुए, जैसे कि आचार्य भद्रबाहु का उदाहरण आता है कि जो अंतिम श्रुत केवली थे इसी काल में थे, पंचम काल में अंत में थे, तो श्रुत केवली हुए तो नहीं तो वहाँ जाकर भी अपनी शंका का समाधान करता है कि ऐसे ऐसे इन चीज़ों में मुझे समस्या आ रही है, इसका क्या मतलब है, द्वादशांग से रिलेटेड वो कुछ भी प्रश्न उनसे जाके पुतला पूछता है और वापस आकर क्या होता है, वो शंका का समाधान करके मुनि महाराज के शरीर में एज it is प्रवेश कर जाता है और उनके ज्ञान में वो बात आ जाती है, शंका का समाधान हो जाता है। तो ये जो आहारक शरीर है ये पुरुषाकार होता है, जैसे पुरुष का आकार होता है वैसा ही होता है, लेकिन कैसा है, सफ़ेद रंग का है। कहाँ से निकलता है? मस्तक से निकलता है और शुभ है, इसका कोई भी अशुभ फल नहीं होता, है ना। इस शरीर को क्या बोला? आहारक शरीर। ये भी जो हमने बोला कि भाई हमने सैंपल चेक कर लिया था, तो जो जो चीज़ें हम चेक नहीं कर पा रहे हैं हमें दिखाई नहीं दे रहा है, लेकिन हमें क्या मानना है, पूर्ण श्रद्धान करना है कि हाँ ऐसा शरीर होता होगा जो ऐसे शंका का समाधान करता है। याद रहेगा आपको। उसके बाद एक शरीर आया तेजस शरीर, जैसा नाम में आ रहा है तेज। ये शरीर क्या करता है? तेज देता है, शरीर में कांति देता है, स्फूर्ति देता है। और इसके साथ में आया कि जो औदारिक इत्यादि शरीर हैं, तो हम लोग जो भोजन इत्यादि करते हैं तो उसको पचाने का भी काम क्या करता है?
ऊपर ऊपर से क्या चीज़ हमने बोली थी? पांच इंद्रियां बोली थी। फिर एक जो वैज्ञानिक बोलते हैं कि आमाशय है, पित्ताशय है, है ना, हृदय है, खून है, बहुत सारी अंदर की चीज़ें हैं, पित्त है, वो शरीर को क्या करते हैं? पचाते हैं। इंटेस्टाइन जिसको आंत, छोटी आंत, बड़ी आंत आप लोग बोलते हैं, वो तो क्या है? पुद्गल हैं, ठीक है। और तेजस पुद्गल बाहरी वाले पुद्गल हैं, ये भी सारे क्या हैं? पुद्गल ही हैं। क्या है? शरीर। ये बहुत ध्यान देना, ये आत्मा नहीं है सारे के सारे, ये सब यहीं रह जाएंगे, ठीक है। इनमें साथ में क्या जाएगा? औदारिक शरीर यहीं रह जाएगा, वैक्रियक भी यहीं रह जाएगा देवताओं का, आहारक भी, ये तो कभी कभी उत्पन्न होता है। तेजस और कार्मण ये दो शरीर हैं, अभी आगे के सूत्रों में आएगा, ये आत्मा के साथ बार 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 जाते हैं। शरीर जो मरता है वो ये वाला शरीर मरण पे छूट जाता है, वैक्रियक और औदारिक। और जो तेजस शरीर है जो अंदर हमें भोजन को पचाने में सहायक है या शरीर को तेज या कांति दे रहा है, उसकी वजह से कोई व्यक्ति जहाँ पैदा होगा उसके हिसाब से जो बाहरी परिवेश बनेगा, कोई तो बहुत सुंदर होगा, आप कितना भी खिला लो, कोई दूसरा बहुत कुरूप होगा। वो एक तो नामकर्म की वजह से हम आठवें अध्याय में पढ़ेंगे जब नामकर्म की चर्चा करेंगे, और साथ में अंदर से जो दिखाई नहीं दे रहा ऐसा एक शरीर है जिसको तेजस शरीर बोलते हैं, जिसकी वजह से बाहरी शरीर में कांति या तेज आता है। अंदर से उसका क्या नाम है? तेजस शरीर। शरीर का तापमान नियंत्रण करेगा, भोजन को पचाने में सहायक है और शरीर में ऊपरी रूप से कांति इत्यादि देगा। इसके अलावा आगे एक सूत्र आएगा, सूत्र नंबर 48, आहारक वाले का वर्णन। इन सबका पहले तो मूल रूप से यहाँ पर हम ब्रीफ कर रहे हैं, फिर आगे के सूत्रों में आचार्य महाराज ने किसके शरीर कैसा होगा वो सब अगले अगले सूत्रों में डिटेल में बताया है। तो ऐसे ही जो जो आहारक शरीर है उसको आप लिख लीजिएगा बाद में, उनचासवें नंबर सूत्र में डिटेल में बताया है। और वैक्रियक शरीर है वो सैंतालीस नंबर यानी 47 वाले में सूत्र में इसका वर्णन है। तेजस शरीर का 48 यानी अड़तालीसवें सूत्र में वर्णन है। तो इस प्रकार से इनका वर्णन किया गया है। <coughs> तेजस शरीर का जो अड़तालीसवें सूत्र में वर्णन आएगा वहां पर इसके दो भेद आए हैं। मुख्य रूप से तेजस शरीर जो सबके होता है वो कौन सा है? यही जो कांति इत्यादि का जो तेज देता है, और दूसरा एक और इसमें आया है, जैसे आहारक शरीर में पुतला निकलता है, ऐसे ही तेजस शरीर के भी दो प्रकार आए हैं कि एक तो जो कांति देता है और तेजस शरीर में भी एक पुतला कभी-कभी निकलता है जो अशुभ फल देने वाला होता है। उसका वर्णन आपको हम अड़तालीसवें सूत्र में करेंगे। निकल जाता है। दो तरह के पुतले होते हैं, वो वर्णन आगे की क्लास में आपको कराएँगे। मूल रूप से तेजस शरीर क्या है, जो कांति देता है, और यहाँ पर भी पुतला निकल करके शुभ फल या अशुभ फल देगा, वो तेजस शरीर के प्रकार में आएगा। कंफ्यूज मत होइएगा। आरक शरीर में क्या है, मुनि महाराज के निकल रहा है, शंका का समाधान कर रहा है, और यहाँ पर भी ऐसे शरीर भी बनते हैं, तो उसका नाम भी तेजस शरीर ही आया है। आगे की कक्षा में आपको कराएँगे, तब आपको क्लियर हो जाएगा। ठीक है, उसके बाद कौन सा शरीर आया? कार्मण शरीर, जो रोज रोज बोलते हैं आठों कर्म आठों कर्म, जिसके चक्कर में ये पूरा तत्वार्थ सूत्र है। तो अब आप वहां पर पहुंच रहे हैं कि वास्तव में हमें किसने पकड़ रखा है? ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी, अंतराय मोहनीय, है ना, आयु नाम गोत्र वेदनीय, ये सारे की सारे जो आठ कर्म हैं वो वास्तव में क्या हैं? कार्मण शरीर हैं, जो हमारी आत्मा का पीछा नहीं छोड़ रहे अनादिकाल से। एक कर्म हटता है तो दूसरे कर्म आके आत्मा में चिपक जाते हैं। जो कर्मों की वर्गणाएं हैं, जो कार्मण शरीर उनको बोलते हैं, जो कर्म के पुद्गल परमाणु हैं, वो सब क्या हैं? कार्मा शरीर। ये अनादिकाल से चिपके रहते हैं हमारे शरीर के साथ। तो इस प्रकार से पांच शरीर हुए। ये जो दो शरीर हैं ये हमारी आत्मा से परमानेंट चिपके हुए हैं, है ना। फेविकॉल से भी मजबूत जोड़ है, रगड़ रगड़ के आप कोशिश करोगे तब भी नहीं हटेंगे। एकम एक सूत्र आएगा कि बिल्कुल एक जैसे हो गए, आत्मा में चिपक गए हैं, है ना। और इन आगे के अध्यायों में आचार्य महाराज बताएंगे, है ना, साबुन से रगड़ के या ब्रुश से रगड़ के इनको नहीं छुड़ा सकते। जैसे आपके शरीर पे मैल लग जाए या कपड़े पे मैल लग जाए तो आप उसको सर्फ डाल के या आप अन्य अन्य माध्यमों से छुड़ा सकते हैं, लेकिन यहाँ से ये जो कार्मण और तेजस शरीर हैं इनको तो आपको जो सूत्रों में विधि दी है तप आदि के माध्यम से ही छुड़ाना पड़ेगा, कर्मों की निर्जरा करनी पड़ेगी, ऐसे रगड़ के नहीं छुड़ा सकते।
ठीक है, इनके बारे में लिख लेते हैं और उसके बाद <clears throat> बहुत आनंद आएगा आपको इनको समझने में। अगले के कई सूत्रों में, लगभग आठ दस सूत्रों में इन सब की बहुत डिटेल में चर्चा आचार्य महाराज ने करी है। <clears throat> है ना? इन्हीं सारे सूत्रों की चर्चा आगे के जितने भी तिरपन सूत्र इस अध्याय में रह गए हैं, इन्हीं शरीरों के बारे में अलग अलग तरीके से हम व्याख्या करेंगे। बहुत अच्छे से आपको समझ में आ जाएगा। मूल रूप से आज उदाहरण के माध्यम से आपको समझाया है। औदारिक शरीर माने स्थूल शरीर या ठोस शरीर। किनका है ये? मनुष्यों का और त्रियंचों का। पेड़ का कैसा शरीर है? वैक्रियक है, आरक है, तेजस है, कार्मण है, औदारिक है, क्या है? ठोस शरीर है है ना? पेड़ को भी काट सकते हैं, कट जाता है, टूट जाता है, तो वो भी सभी त्रियंचों में क्या आ गए? जितने भी ये इंद्रिय वगैरह के आ गए, ये भी सब क्या हो गए? इनके भी भले हमें दिखाई नहीं दे रहे छोटे छोटे शरीर, लेकिन सब औदारिक शरीर होते हैं। वैक्रियक शरीर किसके होता है? है ना? वैक्रियक शरीर माने देवता और नारकियों का इच्छा अनुसार हल्का, भारी, छोटा या बड़ा किसी प्रकार का रूप बनाने की क्षमता, है ना? हल्का, भारी, इतना सूक्ष्म बना सकते हैं कि भाई छोटी सी मान लीजिए मंदिर में भगवान की प्रतिमा है, हम बोलते हैं ना कि इस भगवान मंदिर में जितने भी देवी देवता विराजमान हैं, हम उनसे क्षमा याचना करते हैं, उनकी हम परमिशन लेते हैं, कोई भी विधान इत्यादि करते हैं, वो सब क्या करते हैं कि हम ये मानते हैं कि यहाँ पर हो सकता है कि अरहंत भगवान के रक्षक देवी देवता होंगे, यक्ष यक्षिणी इत्यादि होंगे, है ना, वो सब वहाँ पर हमें दिखाई नहीं दे रहे, लेकिन क्या होता है कई बार सूक्ष्म रूप बनाकर वहाँ पर विद्यमान रहते हैं, है ना। हल्का भारी और बड़ा छोटा कोई भी रूप बना सकते हैं। <coughs> हल्का भारी छोटा बड़ा रूप बनाने की क्षमता, छोटा बड़ा आदि किसी का भी रूप बना सकते हैं। अगर कोई देवता चाहे हमारी शक्ल में आकर यहाँ पर बैठना चाहे तो बैठ सकता है। वो किसी का भी रूप बना सकता है, बदल सकता है। ये सब क्या होता है, उनकी विक्रिया रिद्धि होती है, वैक्रियक शरीर की वजह से वो ऐसा कर सकते हैं। हल्का भारी, उसमें चोट वगैरह का एहसास नहीं होता, उनको ठंडी सर्दी नहीं लगती, वो कितनी भी अग्नि अग्नि से भी निकल सकते हैं, कितनी भी सर्दी में जा सकते हैं, जल के अंदर भी जा सकते हैं, उनको कोई भी, क्योंकि उसमें काल मरण नहीं होता तो उनको कुछ भी सर्दी गर्मी का एहसास नहीं होता है ना देवताओं को। जबकि नारकियों का वैक्रियक शरीर किस प्रकार का है, उनको उसी वैक्रियक शरीर के माध्यम से बहुत अधिक कष्ट होते हैं। ऐसा नहीं है कि किसी नारकी ने मारा या उनको कोई कष्ट ना हो, उनको होगा। वैक्रियक शरीर तो है लेकिन उनमें कष्टों के माध्यम से भेद है, बस मरण नहीं होगा, अकाल मरण नारकियों का और देवताओं का। आदि रूप बनाने की क्षमता किनका है ये? देवता और नारकियों का। और साथ में आप लिख सकते हैं विद्याधर मनुष्यों तथा कुछ अन्य मनुष्यों को विक्रिया रिद्धि के माध्यम से ये शरीर प्राप्त हो सकता है। इसके बारे में आचार्य महाराज ने सूत्र सैतालीस में दिया है, है ना। सूत्र सैतालीस में इसका वर्णन किया है। आगे लिख देंगे ये वाले शरीर, आगे इसको एक्सप्लेन कर देंगे। अभी इस वाले शरीर में लिखते हैं, है ना, विद्याधर मनुष्य जो जैसे हमने बताया था कि विजयार्थ पर्वत की श्रेणियों में रहते हैं। विद्याधर मनुष्य, विद्याधर मनुष्य भी दीक्षा प्राप्त करके मोक्ष प्राप्त कर सकते हैं। जैसे हनुमान जी को मोक्ष हुआ है ना, कुंभकर्ण इत्यादि, ये सब क्या थे, रावण के जो भाई थे, रावण का पुत्र मेघनाथ वगैरह, ये सब विद्याधर थे। <clears throat> विद्याधर इन सबको क्या हुआ, मोक्ष हुआ। रावण को नहीं हुआ, जबकि कुंभकर्ण मेघनाथ को भी हुआ है मोक्ष अपने जिन शास्त्र की अपेक्षा से, और हनुमान जी को भी हुआ है, लव कुश को भी हुआ है। विद्याधर मनुष्यों तथा कुछ अन्य मनुष्यों को भी विद्या के माध्यम से विक्रिया रिद्धि प्राप्त हो सकती है, है ना। विक्रिया रिद्धि होती है, उनका शरीर तो औदारिक ही रहता है, है ना, मूल जो शरीर है, क्योंकि मनुष्य हैं, परंतु कुछ समय के लिए वो विक्रिया रिद्धि के माध्यम से अपने शरीर को बदल सकते हैं, बड़ा छोटा कर सकते हैं। जैसे विष्णु कुमार मुनि का उदाहरण आता है, है ना, वो विक्रिया रिद्धि के माध्यम से कर सकते हैं। ठीक है, <clears throat> इसके रेफरेंस में सूत्र नंबर सैंतालीस आचार्य महाराज ने आगे दिया है कि वैक्रियिक शरीर विक्रिया रिद्धि के माध्यम से भी कुछ समय के लिए एक्सेप्शनल केस में प्राप्त हो सकता है। अब तीसरा आपका कौन सा शरीर है? आहारक शरीर, उसको यहाँ पे लिख लेते हैं। ये मिटा दें, आपने नोट कर लिया होगा। आहारक शरीर आपको समझाया था, छठे गुण स्थान के मुनि महाराज के मस्तक से एक पुतला निकलता है। कब निकलता है? जब ध्यान अवस्था में उनको कोई शंका होती है। कहाँ जाता है पुतला? जो भी उनके नज़दीक में कोई केवली भगवान हुए या श्रुत केवली हुए। केवली श्रुत केवली में क्या फ़र्क होता है? केवली भगवान तो अपनी आत्मा से डायरेक्ट अरिहंत बन चुके हैं और पूरे संसार के सभी द्रव्यों को सीधे सीधे जान पा रहे हैं, उनकी अनंत पर्यायों को। और श्रुत केवली होते हैं, अभी उनको केवल ज्ञान उत्पन्न नहीं हुआ है, परंतु अरिहंत भगवान से जान करके वो लगभग उतना ही जान जाते हैं। स्वयं की आत्मा से अनुभूति नहीं हुई है पूरे के पूरे तीन लोक की, लेकिन ज्ञान की तुलना में उनके बराबर हैं, है ना। तो जो गणधर इत्यादि होते हैं वो जब तक गणधर होते हैं तब तक क्या रहेंगे? वो श्रुत ज्ञान की वजह से अरिहंत भगवान के बराबर का ज्ञान वो अन्य जीवों में बताते हैं। गणधर के रूप से जो भगवान प्रवचन देते हैं गणधर उसको आगे देते हैं। लेकिन जब <clears throat> भगवान को केवल ज्ञान हो जाता है उसके बाद गणधर को भी केवल ज्ञान हो जाता है, जैसे गौतम गणधर का आया है ना, तो वो उनको फिर बाद में वो खुद केवली बन जाते हैं, लेकिन उससे पहले क्या होते हैं कि वो गणधर रहते हैं। ऐसे ही अंतिम श्रुत केवली के रूप में वर्तमान युग में किसका नाम आता है? हमारे कौन से आचार्य का? भद्रबाहु जी का, अंतिम श्रुत केवली के रूप में, जिनके शिष्य थे सम्राट चंद्रगुप्त मौर्य। ठीक है, तो अब हम कौन सा लिख रहे थे? तीसरा आहारक शरीर। आहारक शरीर, ये आहारक और अनाहारक काल वाला नहीं है। <coughs> शरीर में क्या हो गया है ना, छठवें गुण स्थान में आत्मा के ये चौदह गुण स्थान होते हैं, आपको बताए थे। उनमें से पांचवें गुण स्थान में क्या होता है, प्रतिमात्यादि व्रत ले लेते हैं, और छठे गुण स्थान में, छठे और सातवें गुण स्थान में जीव जो मुनि महाराज हैं वो रहते हैं। उसके बाद धीरे धीरे उनके कर्मों की निर्जरा होने से आगे के गुण स्थान में उनकी आत्मा बढ़ती जाती है। <clears throat> छठवें गुण स्थान में कोई महान तपस्वी, हर एक के नहीं निकलेगा, महान तपस्वी मुनिराज के कोई शंका होने पर उनके मस्तक से, है ना, पुरुषाकार, एक पुरुषाकार सफेद रंग का <coughs> पुतला निकलता है और केवली या शुद्ध केवली के पास जाकर शंका समाधान कर पुनः मूल शरीर में प्रविष्ट हो जाता है या वापस आ जाता है। तो ये क्या होता है? <clears throat> आहारक शरीर।
ठीक है, उसके बाद अगला शरीर क्या था? तेजस शरीर। इसका उदाहरण किसमें दिया हुआ है आचार्य महाराज ने? सूत्र नंबर उनचास में इस शरीर के बारे में बताया है। आरक शरीर के बारे में सूत्र नंबर सैंतालीस में डिटेल में बताया है। उसके बाद चौथा एक शरीर है तेजस शरीर, यानी कि जो शरीर में तेज और कांति देता है। उसके अलावा ये भी आहारक शरीर की तरह इसमें भी एक पुतला निकलता है, तो उसका उदाहरण अड़तालीसवें सूत्र में दिया है। तो वहाँ जब आएगा वर्णन तब उसको कर लेंगे। अभी मूल बात लिख लेते हैं कि जो शरीर को तेज कांति दे, ऐसे शरीर को क्या बोलते हैं? तेजस शरीर। ये अनादिकाल से हमारी आत्मा के साथ जुड़ा रहता है। औदारिक वैक्रियिक शरीर तो छूटते जाते हैं, परंतु तेजस और कार्मण शरीर आत्मा में हमेशा रहते हैं। चौथा शरीर कौन सा है? तेजस शरीर। ठीक है, जो बाहर के जो शरीर हैं, औदारिक या वैक्रियिक। अब कोई देवता का शरीर बहुत सुंदर हो सकता है, कोई का थोड़ा, तो शरीर तो सबका सुंदर होगा देवताओं में, किसी का कंपैरेटिवली ज़्यादा होगा, किसी का कम होगा, किसी में कांति ज़्यादा होगी, किसी में कम होगी। जो औदारिक आदि जो बाहरी शरीर हैं, आदि शरीर में तेज है ना, कांति प्रदान करता है और ये भोजन पचाने में तथा शरीर का तापमान, अब बोलते हैं ना फीवर आ गया, बहुत तेज बुखार आ गया है ना, तो वो किस में गड़बड़ी की वजह से होता है? वो इस तेजस शरीर में है ना। तो तेजस शरीर तापमान नियंत्रण करने में सहायक होता है।
तो इस तेजस शरीर का काम होता है। इसमें थोड़ी सी गड़बड़ी होती है हमारे कर्मों की वजह से, तो शरीर में कांति कम हो सकती है, भोजन पचाने में दिक्कत हो सकती है, या आपके तापमान में कम ज़्यादा हो सकता है। उसके बाद अंतिम शरीर है आपका कार्मण शरीर। जो आठों कर्म हैं वो सब आत्मा से चिपके रहते हैं। मूल यही शरीर है जिसकी वजह से बाकी शरीर हैं। कर्म करेंगे देवता बनने के तो वैक्रियिक शरीर मिल जाएगा, कर्म करेंगे एक इंद्रिय पर्याय में जाने के तो एक इंद्रिय पर्याय का शरीर मिल जाएगा। जैसे कर्म करेंगे वैसा शरीर बाहरी मिलेगा। तो मूल शरीर क्या है जो दिखाई नहीं दे रहा, कार्मण शरीर है ना। आत्मा के साथ ज्ञानावरणी आदि आठ कर्म, आत्मा के साथ ज्ञानावरणी, दर्शनावरणी इत्यादि जो ज्ञानावरणी आदि आठ कर्म है ना, कार्मण शरीर कहलाते हैं। कर्म वर्गणाएं, कर्म परमाणु, कुछ भी कह सकते हैं। ठीक है, अब आपका समय हो रहा है जल्दी से। अब हम उदाहरण लिख लेते हैं कि एक बार में कितने शरीर एक के हो सकते हैं, है ना। मनुष्यों के एक साथ कौन-कौन से शरीर हो सकते हैं? मनुष्य के एक साथ कितने शरीर होंगे? ये दोनों शरीर सबके हैं, चाहे एक इंद्रिय पर्याय है चाहे पंचेंद्रिय पर्याय है, ये तो रहेंगे ही रहेंगे। मनुष्य के कार्मण शरीर आत्मा के ऊपर है, प्लस उसके साथ में तेजस है, है ना, और औदारिक है। एक साथ जैसे हमने बताया ज्ञान पांचों नहीं हो सकते, ऐसे ही पांचों शरीर एक साथ सबके नहीं हो सकते। देवताओं के क्या होगा? कार्मण उनके भी है, तेजस उनके भी है, और औदारिक की जगह क्या हो जाएगा उनके? वैक्रियिक शरीर।
ठीक है, अब आहारक शरीर कब आएगा? इन्हीं मनुष्यों में किसी किसी के जब उस समय निकली कोई पुतला तो औदारिक शरीर वहीं पे रहेगा और साथ में एक एडिशनल शरीर आहारक शरीर और मिल जाएगा, है ना। देवता चाहें तो उनका वैक्रियिक शरीर कोई देख सकता है और वो नहीं चाहें तो नहीं देख सकता। हम चक्षु इंद्रिय से ये सारे शरीर देख सक, औदारिक शरीर देख सकते हैं, वैक्रियिक शरीर देवता की मर्जी से हम देख सकते हैं, वो अगर रूप बना के आता है, नहीं तो नहीं देख सकते। ठीक है, आपका समय हो रहा है आज की कक्षा का। अगली कक्षा में इन्हीं शरीरों के माध्यम से आगे आगे और चर्चा को आगे बढ़ाएंगे। जय बोलिए महावीर भगवान की जय, बोलिए अनंतानंत सिद्ध परमेष्ठी भगवानों की जय, बोलिए आचार्य भगवान श्री उमा स्वामी जी महाराज की जय, बोलिए चारित्र चक्रवर्ती श्री शांति सागर जी महाराज की जय, बोलिए आचार्य गुरुवर श्री विद्यानंद जी मुनिराज की। सभी को जय जिनेंद्र, जय दू जुड़ंदो।